नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा डिक्टेशन एक जीवनी पर आधारित डिक्टेशन है जिसका मुख्य पात्र है लुई ब्रेल, ब्रेल लिपि के जनक। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के डिक्टेशन पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। लुई ब्रेल चार जनवरी 1809, 6 जनवरी अठारह फ्रांस के शिक्षाविद तथा अन्वेषक थे, जिन्होंने अंधों के लिए लिखने तथा पढ़ने की प्रणाली विकसित की। विराम। यह पद्धति ब्रेल नाम से जग प्रसिद्ध है। फ्रांस में जन्मे लुई ब्रेल अंधों के लिए ज्ञान के चक्षु बन गए। ब्रेल लिपि के निर्माण से नेत्रहीनों की पढ़ने की कठिनाई को मिटाने वाले लुई स्वयं भी नेत्रहीन थे। पैरा। लुइस ब्रेल का जन्म 4 जनवरी 1809 फ्रांस में छोटे से ग्राम कुपरे में एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। इनके पिता साइमन रेले ब्रेल शाही घोड़े के लिए काठी और जीन बनाने का कार्य करते थे। पारिवारिक आवश्यकताओं के अनुरूप पर्याप्त आर्थिक संसाधन नहीं होने के कारण साइमन को अतिरिक्त मेहनत करनी होती थी। इसलिए जब बालक लुइस मात्र तीन वर्ष के हुए तो उनके पिता ने उसे भी अपने साथ घोड़ों के लिए काठी और जीन बनाने के कार्य में लगा लिया। अपने स्वभाव के अनुरूप तीन वर्षीय बालक अपने आसपास उपलब्ध वस्तुओं से खेलने में अपना समय बिताया करता था। इसलिए बालक लुइस के खेलने की वस्तुएं वही थी जो उसके पिता द्वारा अपने कार्य में उपयोग की जाती थी, जैसे कठोर लकड़ी, रस्सी, लोहे के टुकड़े, घोड़े की नाल, चाकू और काम आने वाले लोहे के औजार। किसी तीन वर्षीय बालक का अपने नज़दीक उपलब्ध वस्तुओं के साथ खेलना और शरारतों में लिप्त रहना नितांत स्वाभाविक भी था।
एक दिन काठी के लिए लकड़ी को काटते में इस्तेमाल किया जाने वाली चाकू अचानक उछलकर इस नन्हे बालक के आँख में जा लगी और बालक की आँखों से खून की धारा बह निकली। विराम। रोता हुआ बालक अपनी आँख को हाथ से दबाकर सीधे घर आया और घर में साधारण जड़ी लगाकर उसकी आँख पर पट्टी कर दी गई। शायद यह माना गया होगा कि छोटा बालक है, शीघ्र ही चोट स्वतः ठीक हो जाएगी। बालक लुइस की आँख के ठीक होने की प्रतीक्षा की जाने लगी। कुछ दिन बाद बालक लुइस ने अपनी दूसरी आँख से भी कम दिखलाई देने की शिकायत की, परंतु यह उसके पिता साइमन की साधनहीनता रही होगी अथवा लापरवाही, जिसके चलते बालक की आँख का समुचित इलाज नहीं कराया जा सका और धीरे-धीरे वह नन्हा बालक आठ वर्ष का पूरा होने तक पूरी तरह दृष्टिहीन हो गया। रंग बिरंगे संसार के स्थान पर उस बालक के लिए सब कुछ गहन अंधकार में डूब गया। विराम। अपने पिता के चमड़े के उद्योग में उत्सुकता रखने वाले लुई ने अपनी आँखें एक दुर्घटना में गंवा दी। यह दुर्घटना लुई के पिता की कार्यशाला में घटी, जहाँ तीन वर्ष की उम्र में एक लोहे का सूजा लुई की आँख में घुस गया। यह बालक कोई साधारण बालक नहीं था। उसके मन में संसार से लड़ने की प्रबल इच्छा शक्ति थी। उसने हार नहीं मानी और फॉरस के मशहूर पादरी बैलेंटाइन की शरण में जा पहुँचा। पादरी बैलेंटाइन के प्रयासों के चलते 1819 में इस 10 वर्षीय बालक को रॉयल इंस्टीट्यूट फॉर ब्लाइंड्स में दाखिला मिल गया। यह वर्ष 1821 था। बालक लुइस अब तक 12 वर्ष का हो चुका था। इसी दौरान विद्यालय में बालक लुइस का पता चला कि शाही सेना के सेवानिवृत्त कैप्टन चार्ल्स बार्बर ने सेना के लिए ऐसी कूटलिपि का विकास किया है जिसकी सहायता से वे टटोल कर अंधेरे में भी संदेशों के पढ़ सकते थे। कैप्टन चार्ल्स बार्बर का उद्देश्य युद्ध के दौरान सैनिकों को आने वाली परेशानियों को कम करना था। बालक लुइस का मस्तिष्क सैनिकों द्वारा टटोलकर पढ़ी जा सकने वाली कूटलिपि में दृष्टिहीन व्यक्तियों के लिए पढ़ने की संभावना ढूंढ रहा था। उसने पादरी वैलेंटाइन से यह इच्छा प्रकट की कि वह कैप्टन चार्ल्स बार्बर से मुलाकात करना चाहता है। पादरी ने लुइस के कैप्टन से मुलाकात की व्यवस्था कराई। अपनी मुलाकात के दौरान बालक ने कैप्टन के द्वारा सुझाई गई कूटलिपि में कुछ संशोधन प्रस्तावित किए। कैप्टन चार्ल्स बार्बर उस अंधे बालक का आत्मविश्वास देखकर दंग रह गए। अंततः पादरी वैलेंटाइन के इस शिष्य के द्वारा बताए गए संशोधनों को उन्होंने स्वीकार किया। पैरा। कालांतर में स्वयं लुइस ब्रेल ने आठ वर्षों के अधिक परिश्रम से इस लिपि में अनेक संशोधन किए और अंततः अठारह में छह बिंदुओं पर आधारित ऐसी लिपि बनाने में सफल हुए। लुइस ब्रेल के आत्मविश्वास की अभी और परीक्षा होना बाकी था, इसलिए उनके द्वारा आविष्कृत लिपि को तत्कालीन शिक्षा शास्त्रियों द्वारा मान्यता नहीं दी गई।
और उसका माखौल उड़ाया गया। सेना के सेवानिवृत्त कैप्टन चार्ल्स बार्बर के नाम का साया लगातार इस लिपि पर मंडराता रहा और सेना के द्वारा उपयोग में लाए जाने के कारण इस लिपि को सेना की कूटलिपि ही समझा गया। परंतु लुइस ब्रेल ने हार नहीं मानी और पादरी बैलेंटाइन के संवेदनात्मक, आर्थिक एवं मानसिक सहयोग से इस शिष्य ने अपनी आविष्कृत लिपि को दृष्टिहीन व्यक्तियों के मध्य लगातार प्रचारित किया। उन्होंने सरकार से प्रार्थना की कि इसे दृष्टिहीनों की भाषा के रूप में मान्यता प्रदान की जाए। विराम। यह लुइस का दुर्भाग्य रहा कि उनके प्रयासों को सफलता नहीं मिल सकी और तत्कालीन शिक्षा शास्त्रियों द्वारा इसे भाषा के रूप में मान्यता दिए जाने योग्य नहीं समझा गया। अपने प्रयासों का सामाजिक एवं संवैधानिक मान्यता दिलाने के लिए संघर्षरत लुइस तियालीस वर्ष की अवस्था में अंततः अठारह सौ बावन में जीवन की लड़ाई से हार गए, परंतु उनका हौसला उनकी मृत्यु के बाद भी नहीं मरा। पैरा। उनका देहांत 6 जनवरी सत्रह सौ बावन को हुआ। लुइस ब्रेल द्वारा आविष्कृत छह बिंदुओं पर आधारित लिपि उनकी मृत्यु के उपरांत दृष्टिहीनों के मध्य लगातार लोकप्रिय होती गई। लुइस की मृत्यु की घटना के बाद शिक्षा शास्त्रियों द्वारा उनके किए गए कार्य की गंभीरता को समझा जाने लगा और दृष्टिहीनों के मध्य लगातार मान्यता पाती जा रही लिपि के प्रति अपने पूर्वाग्रहपूर्ण दकियानूसी विचारों से बाहर निकलते हुए इसे मान्यता प्रदान करने की दिशा में विचारित किया गया।
अंततः लुइस की मृत्यु के पूरे 100 वर्षों के बाद फ्रांस में 20 जून उन्नीस सौ बावन का दिन उनके सम्मान का दिवस निर्धारित किया गया। इस दिन उनके गृह ग्राम कुप्रे में सौ वर्ष पूर्व दफनाए गए उनके पार्थिव शरीर के अवशेष पूरे राजकीय सम्मान के साथ बाहर निकाले गए। उस दिन जैसे लुइस के ग्राम कुप्रे में उनका पुनर्जन्म हुआ। स्थानीय प्रशासन तथा सेना के आला अधिकारी, जिनके पूर्वजों ने लुइस के जीवन काल में उनका लगातार उपेक्षित किया तथा दृष्टिहीनों के लिए उनकी लिपि को गंभीरता से न लेकर उनका माखौल उड़ाया, अपने पूर्वजों के द्वारा की गई गलती की माफ़ी मांगने के लिए उनकी समाधि के चारों ओर इकट्ठा हुए। लुइस के शरीर के अवशेष सम्मान निकाले गए। सेना के द्वारा बजाई गई शोक धुन के बीच राष्ट्रीय ध्वज में उन्हें पुनः लपेटा गया और अपनी ऐतिहासिक भूल के लिए उत्खनित नश्वर शरीर के अंश के सामने समूचे राष्ट्र ने उनसे माफ़ी मांगी। राष्ट्रीय धुन बजाई गई और इस सब के उपरांत धर्माधिकारियों के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुरूप लुइस से ससम्मान चिर निद्रा में लीन होने प्रार्थना की गई और इसके लिए बनाए गए स्थान में उन्हें राष्ट्रीय सम्मान के साथ पुनः दफनाया गया। संपूर्ण वातावरण ऐसा अनुभव दे रहा था जैसे लुइस पुनः जीवित हो उठे हैं। पैरा इस प्रकार एक राष्ट्र के द्वारा अपनी ऐतिहासिक भूल का प्रायश्चित किया गया, परंतु लुइस द्वारा किए गए कार्य अकेले किसी राष्ट्र के लिए न होकर संपूर्ण विश्व की दृष्टिहीन मानव जाति के लिए उपयोगी थे। अतः सिर्फ एक राष्ट्र के द्वारा सम्मान प्रदान किए जाने भर से उस मनीषी को सच्ची श्रद्धांजलि नहीं हो सकती थी।
विगत वर्ष 2009 में 4 जनवरी को जब लुइस ब्रेल के जन्म को पूरे 200 वर्षों का समय पूरा हुआ तो लुई ब्रेल जन्म द्विशती के अवसर पर हमारे देश ने उन्हें पुनः पुनर्जीवित करने का प्रयास किया। जब इस अवसर पर उनके सम्मान में डाक टिकट जारी किया गया। यह शायद पहला अवसर नहीं है जब मानव जाति ने किसी महान आविष्कारक के कार्य को उसके जीवन काल में उपेक्षित किया और जब वह महान आविष्कारक नहीं रहे तो उनके कार्य का सही मूल्यांकन तथा उन्हें अपेक्षित सम्मान प्रदान करते हुए अपनी भूल का सुधार किया। ऐसी परिस्थितियां संपूर्ण विश्व के समक्ष अक्सर आती रहती हैं जब किसी महान आत्मा के कार्य को समय रहते ईमानदारी से मूल्यांकित नहीं किया जाता तथा उसकी मृत्यु के उपरांत उसके द्वारा किए गए कार्य का वास्तविक मूल्यांकन हो पाता है। ऐसी भूलों के लिए कदाचित परिस्थितियों को निरपेक्ष रूप से न देख पाने की हमारी अयोग्यता ही हो सकती है। पूर्ण विराम। तो दोस्तों, यह थी हमारी आज की निबंध डिक्टेशन, एक जीवनी पर आधारित डिक्टेशन जो कि लुइस ब्रेल पर आधारित थी। तो आशा करते हैं आप सभी को डिक्टेशन पसंद आएगी। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताएं अगर आपको इस तरह की और भी डिक्टेशन चाहिए निबंध या जीवनी पर आधारित, तो हम आपके लिए वो भी लेकर आएंगे। और कैसे लगी आप सभी को डिक्टेशन कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।